Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Tumre और मैं आप लोग का chemistry फैकल्टी। आज लेके आ गया हूं मैं जिसकी मैं बहुत दिनों से बात कर रहा था, जिस टॉपिक का मैं इंतजार कर रहा था और आप लोग भी। कौन सा टॉपिक सर? Mole concept. मैंने कहा था इस पूरे चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, पूरी chemistry का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, सबसे मजेदार टॉपिक जिसका नाम है mole concept. यही है वो मोल जिसके बारे में आज अपन को पढ़ना है। अभी तक जो भी बातें हुई थी पिछली क्लास अगर आपको याद हो, जिसमें मैं atomic mass and molecular mass पे बात कर रहा था, तो उसमें मैं जगह जगह पे मोल्स को लेके आया था कि मोल्स मतलब ये, मोल्स मतलब इतना नंबर, मोल्स मतलब ये, मोल्स मतलब वो, चल रहा था, मतलब मतलब बार बार मोल्स आने लगा था। और जब भी कोई चीज कहीं पर आने लगती है तो ये मान लीजिए उसके नेक्स्ट लेक्चर में वो पूरे तरीके से आपके सामने आएगी, जो कि आज मैं लेके आ गया हूं। तो सबसे इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाले हैं अब से, तो सर याद रखिएगा ये लेक्चर मिस नहीं करना है, क्योंकि ये मानिए मोल नहीं है, ये ये अनमोल है। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपकी कुछ लोगों के बीच में कनेक्टिविटी तैयार करेगा। जैसे मैं आपसे पहले बोलता था ना, मेरे और आपके बीच में कनेक्टिविटी होनी चाहिए, वैसे ये भी किसी लोगों के बीच में कनेक्टिविटी लेके आने वाला है। तो आज मोल भाई साहब को देखने वाले हैं कि मोल क्या लेके आया अपने अंदर, क्या होता है मोल, मोल से क्या कर सकते हैं, मोल से क्या क्या काम हो पाएंगे हमारे लिए, मोल कितनी चीजों को आसान बनाएगा वो भी अपन देख लेंगे। पॉइंट समझ में आ रहा है क्या बोलना चाह रहा हूं? जा रही है ना बातें? ठीक है, तो सब लोग आगे होंगे, तैयार करें, चालू करें क्या mole concept. कॉपी वॉपी सब रख लिए और अटेंडेंस तो लगाई दी होगी, ठीक है। अटेंडेंस लेने की बात तो है नहीं, शायद दो चार ज्यादा ही होंगे, तो लगा दीजिए एक बार अटेंडेंस और फिर चालू करते हैं अपन सबसे बढ़िया टॉपिक जिसका नाम है mole concept. देखिए सर, दिख रहा है बढ़िया सा, क्या है सर mole concept? क्या होता है ये? कुछ तो सर शायद mole concept जो है कुछ मास ऑफ सब्सटेंस का होगा। मैंने कहा ठीक है, थोड़ा बहुत ठीक है, लेकिन टूटी फूटी सी बात कही है आपने। मैंने कहा कोई और बता दो जरा mole concept क्या होता है। तो एक बच्चा फिर खड़ा हुआ, कहता है सर पिछली क्लास में भी आप चिल्ला रहे थे इसके बारे में जो मैं बताने वाला हूं, और मुझे भी ये थोड़ा बहुत पता था कि मोल मतलब शायद एक नंबर होता है। मैंने कहा कौन सा नंबर ये बता दो। कहता है six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, मतलब मोल के अंदर ये नंबर होता है। मैंने कहा यार ठीक है, लेकिन सर मैंने तो आपसे पूछा mole concept क्या होता है, मैंने ये थोड़ी पूछा कि वन मोल में कितने एटम या वन मोल में कितने मॉलिक्यूल, ये पूछा क्या? नहीं पूछा, तो ये भी राइट आंसर नहीं है। तो मोल है क्या, mole concept करेगा क्या, mole concept से होगा क्या? तो मैंने अभी आपको बताया सर मैं हूं, आप हैं, हम दोनों के बीच में कनेक्टिविटी होनी चाहिए। कनेक्टिविटी मतलब जो मैं आपको डिलीवर कर रहा हूं और आप जो मुझे बोलना चाहते हैं सीधे मेरे कानों तक आए, मैं जो डिलीवर कर रहा हूं आपके कानों तक जाए। तो मतलब एक तरीके से मोल भी यही काम करता है। सर कनेक्टिविटी में तो दो लोग होते हैं, तो मोल किन दो लोगों को जोड़ता है? मैंने कहा हाँ जोड़ता है सर, मोल एक ब्रिज के तरह है। ब्रिज जानते हैं ना, दो पॉइंट्स को जोड़ने का काम करता है। जैसे मान लीजिए एक ये पॉइंट है, एक ये पॉइंट है, तो इसके बीच में जो है इसी को तो अपन ब्रिज कहते हैं। अब यहां पर कुछ भी हो सकता है, नदी है ना, पहाड़ी, झील, जो भी आप बोलना चाहें सब भी कुछ भी हो सकता है। और वहां ये एक पॉइंट और ये एक पॉइंट, इसको जोड़ने वाला कौन है? यही ब्रिज है, यही अपना होता है कौन? mole concept. ठीक है सर, आपकी बात समझ गए, लेकिन सर mole concept अगर दो चीजों को जोड़ रहा है तो वो दो चीजें क्या हैं? तो मैंने कहा वो दो चीजें जो हैं वो आपके सब्सटेंस की चीजें हैं। किसकी चीजें हैं? सब्सटेंस। अच्छा सर सब्सटेंस मतलब? मैंने कहा भाई जाओ ना पीछे, अपन ने चैप्टर चालू ही वहीं से किया था जब अपन बात कर रहे थे नेचर, सब्सटेंस की, पार्टिकल्स की, इन्हीं की बात चल रही थी कि नहीं? तो मैंने कहा हाँ ठीक है सर, मतलब जिसका केमिकल कंपोजिशन या फिजिकल कंपोजिशन आपने देखा था, लेकिन मैंने कहा यहां पर सिर्फ मैं बात करूंगा केमिकल चेंज वाले की, केमिकल कंपोजिशन वाले की। तो मतलब सब्सटेंस के दो पैरामीटर को जो जोड़ेगा वही क्या कहलाएगा मेरा मोल। क्या कहलाएगा? मोल। इतनी बात क्लियर हुई। मतलब मोल एक तरीके का ब्रिज है जो सब्सटेंस की कोई दो प्रॉपर्टीज या फिर दो पैरामीटर्स को जोड़ने का काम कर रहा है। मैंने कहा ठीक है सर, थोड़ा बहुत तो आ रहा है, लेकिन और क्या? तो सर सब्सटेंस की कौन सी दो प्रॉपर्टी को जोड़ रहा है? मैंने कहा एक तो हो जाएगा उसका मास, जो किसी ने टूटी फूटी सी डेफिनेशन दी थी मेरे को, वो ही देखिए यहां दिख भी रहा होगा, मास ऑफ द सब्सटेंस. एक पैरामीटर क्या हो गया? सब्सटेंस का मास। अब दूसरा पैरामीटर क्या सर? तो मैंने कहा सर वो सब्सटेंस किसी से तो बना होगा ना कि नहीं बना होगा, उसके पार्टिकल्स तो होंगे ना, उसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स तो होंगे ना। तो दूसरा पैरामीटर हो गया वो सब्सटेंस किस पार्टिकल से बना है। पॉइंट समझ में आ गया क्या बोला मैंने? तो मैंने ये बोला एक जगह तो सब्सटेंस का मास हो गया पैरामीटर एक, दूसरी जगह क्या हो गया सब्सटेंस के पार्टिकल। ये देखिए, तो जब इन दो पैरामीटर को कोई जोड़ता है तो वो कौन जोड़ता है सर? मोल। तो मोल एक तरीके से ब्रिज का काम कर रहा है, एक तरीके से कनेक्टिविटी बना रहा है। किसके लिए? सब्सटेंस के लिए, सब्सटेंस के दो पैरामीटर के लिए। कौन कौन से पैरामीटर सर? एक तो ये और दूसरा सर ये। अच्छा तो ये कहना चाह रहे हैं सर, हाँ ठीक है सर, इतना तो आ गया। मैंने कहा ठीक है सर, तो मास ऑफ सब्सटेंस की बात कर रहे हो। अब सब्सटेंस तो कई सारे होते हैं सर, आपने पढ़ा है, है ना, लेकिन मैंने कहा सारे नहीं, मेरे को सिर्फ दो ही सब्सटेंस की बात करनी है यहाँ पे। ठीक है सर, कौन से दो सब्सटेंस वो बता दो आप। तो मैंने कहा मेरे को प्योर सब्सटेंस की बात करनी है, पढ़ाया था ना पीछे प्योर सब्सटेंस, तो प्योर के अंदर तो दो आते थे सर। मैंने कहा नाम बताओ, तो उसने बोला एक एलिमेंट और एक कंपाउंड। मतलब मोल के केस में जो एक पैरामीटर है जिसका नाम था सब्सटेंस, जो मास ऑफ सब्सटेंस की बात करने वाला है, उसमें मैं दो ही लोगों को देखने वाला हूं बस सर। कौन से दो लोग? एक मेरा एलिमेंट भाई साहब और एक मेरा कंपाउंड भाई साहब। मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन सर आपने तो मुझे एलिमेंट और कंपाउंड का तो मास बताया नहीं। नहीं बताया था ना, आप थोड़ा पीछे जाइए ना, मैंने एलिमेंट का मास नहीं बताया, मैंने कंपाउंड का नहीं बताया, लेकिन एलिमेंट जिससे बनाए मैंने उसका मास तो पढ़ाया था आपको, और कंपाउंड जिससे पढ़ाए बनाए उसका मास भी पढ़ाया था मैंने। अच्छा अच्छा हाँ सर याद आया, एलिमेंट बना था एटम से, तो आपने पढ़ाया था एटॉमिक मास, उसमें भी कुछ आपने दो तीन चीजें बताई थी, ग्राम एटॉमिक मास और रिलेटिव एटॉमिक मास। मैंने कहा हाँ वही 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 वही, बस बस बस। फिर आया कौन? कंपाउंड। कंपाउंड किससे बना है सर? वो भी मैंने आपको पढ़ाया था मॉलिक्यूल से, तो मॉलिक्यूल के मास को क्या कहा था अपन ने? मॉलिक्यूलर मास। हाँ सर अब क्लियर हो गया कि आप मास ऑफ सब्सटेंस की बात कर रहे हो, और कौन से मास ऑफ सब्सटेंस की? दो, एलिमेंट और कंपाउंड। और एलिमेंट किससे बना था? एटम से, इसलिए एलिमेंट का मास एटॉमिक मास की बात कर रहे हो, और कंपाउंड किससे बना था? मॉलिक्यूल से, इसलिए उसके मॉलिक्यूलर मास की बात करोगे। मैंने कहा हाँ, यहां तक बात समझ में आई। फिर सर आप कौन से पार्टिकल की बात कर रहे हो आप सब्सटेंस की? तो मैंने कहा भाई अभी तो बताया, अगर एलिमेंट होगा तो उसके पार्टिकल कौन से होते हैं? वो किससे बना होता है? एटम से बना होता है। किससे बना होता है? एटम से बना होता है। और अगर मैं कंपाउंड की बात करूंगा तो कंपाउंड किससे बना होता है? मॉलिक्यूल से बना होता है। तो सर जो आपसे क्वेश्चन पूछेगा पहले आप उससे क्वेश्चन पूछना, भैया आपको रिलेशन किसका चाहिए? आपको रिलेशन एलिमेंट का चाहिए कि आपको कंपाउंड का चाहिए? अगर वो एलिमेंट बोलेगा तो एलिमेंट के मास का रिलेशन एलिमेंट के जो अंदर एटम्स होंगे उससे हम रिलेशन देंगे। मतलब जब एलिमेंट की बात होगी तो एक तो एलिमेंट का मास हो गया एटॉमिक मास, एक वो पैरामीटर हो गया, और इधर कौन सा पैरामीटर लेंगे? नंबर ऑफ एटम्स, क्योंकि एलिमेंट किससे बना है सर? एटम से। लेकिन अगर उसने कंपाउंड की बात करी तो फिर यहां पर मास की जगह क्या लेंगे हम? मॉलिक्यूलर मास, और इधर पे किसकी बात करेंगे हम? मॉलिक्यूल्स की, क्योंकि कंपाउंड किससे बना है सर? मॉलिक्यूल से बना है। हाँ सर ठीक है, यहां तक तो बात क्लियर हुई। अब आगे तो मैंने कहा वो यही इन दोनों के बीच में रिलेशन बताता है। ठीक है सर, रिलेशन कैसे बताता है? जैसे कि अगर कभी आपने मेरे को किसी का मास दे दिया, चाहे वो एलिमेंट का दे दिया चाहे आपने कंपाउंड का दे दिया, तो मैं उससे बता दूंगा कि उसमें नंबर ऑफ एटम्स कितने होंगे या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कितने होंगे। पॉइंट समझ रहे हैं? जैसे कि मेरे पास ये बॉटल है, इस बॉटल में पानी भरा हुआ है, और इस बॉटल के अंदर अगर मैं आपसे बात करूं तो लगभग कुछ तो पानी होगा। इसको मैं पहले इसका वेट निकाल लेता हूं। क्या निकाल लेता हूं? वेट। मान लीजिए कुछ वेट आया 50 ग्राम। पहली बात तो लेकिन सर ये है कि इसका वेट जो इसका निकाला जाता है, वैसे वॉल्यूम और लीटर जो होता है, सॉरी लीटर मेन यूनिट होती है वॉल्यूम की, लेकिन वेट भी निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि वेट नहीं निकाल सकते। मैंने नापा बाकायदा, मेरे को आया 50 ग्राम आ गया। अब उस 50 ग्राम के अंदर कितने नंबर ऑफ, पहली बात तो पानी है, पानी क्या होता है? कंपाउंड होता है, तो कंपाउंड का आपने वेट कितना निकाला? 50 ग्राम। अब मैंने आपसे पूछा कंपाउंड के अंदर होते क्या है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो मैंने कहा आप मुझे क्या बता सकते हो इसके अंदर कितने पानी के मॉलिक्यूल्स होंगे? तो सर कैसे बताऊं, दिख तो रही नहीं है, कहां से बता दूं, क्या बोलना चाह रहे हो आप? मैंने कहा यही तो बात है, मॉलिक्यूल तो बहुत छोटा होता है, दिखता तो है नहीं, लेकिन with the help of mole अगर आपने मुझे मास बता दिया तो मैं आपको मॉलिक्यूल्स निकाल के बता दूंगा, या तो आप इसके मुझे मॉलिक्यूल्स बता दीजिए, मैं आपको मास निकाल के बता दूंगा। बस मुझे कुछ एक चीज दे दीजिए। अगर आपने मुझे कुछ एक चीज दे दी, मैं आपको डेफिनेटली दूसरी चीज निकाल के दे दूंगा। यही कौन बताता है अपना mole concept. ब्रिज का यही तो मतलब हुआ। अगर आपको कोई भी एक पैरामीटर पता है तो आप दूसरा पैरामीटर फट से निकाल लोगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको मास पता है आप नंबर ऑफ पार्टिकल्स पता कर लोगे, अगर आपको नंबर ऑफ पार्टिकल्स पता है आप मास पता कर लोगे। और इसको बताने वाला कौन है सर? Mole concept. तो ये कनेक्टिविटी बना रहा है किस किस के बीच में? दो पैरामीटर्स के बीच में। किसके पैरामीटर्स? सब्सटेंस के पैरामीटर। सब्सटेंस भी जो केमिकल कंपोजिशन, मतलब प्योर और अपने प्योर वाले बेसिकली, एलिमेंट और कंपाउंड। मतलब ये कहानी इन्हीं के बीच में घूमेगी, एलिमेंट, कंपाउंड, एटम, मॉलिक्यूल, इन्हीं के बीच में अपन इर्द गिर्द घूमने वाले हैं अब पूरे mole concept के अंदर। लेकिन सर इसको हल्के में नहीं लेना है, बहुत ज्यादा काम की चीज है। आज के लेक्चर में मैं सर आपको यही बताऊंगा कि इनकी कनेक्टिविटी क्या है और वही चल रहा है। फिर ये नहीं सर थोड़ा छोटा वीडियो है, ये, ये नहीं करना है, समझिए सर, इससे हरकत नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जितना मजबूत ये होगा उतनी मजबूत आपकी Chemistry होगी। पॉइंट समझ पा रहे हैं? कोई दिक्कत तो नहीं? तो बात ये क्लियर थी, जैसे मेरे हाथ में ये है, इसका भी कुछ ना कुछ वेट होगा। तो मैं इसका जब वेट लेके आया तो किसी ने बोला सर 20 ग्राम या 25 ग्राम आया। मैंने कहा ओके। तो उसने बोला सर अब ये 25 ग्राम के अंदर क्या आप बता सकते हो इसके अंदर नंबर ऑफ पार्टिकल कितने होंगे, मतलब इसकी बात कर रहा है। तो मैंने कहा सर पार्टिकल तो मेरे को दिख नहीं रहा है, मैं कैसे बता दूं? तो मैंने कहा बता सकते हैं अगर आपको क्या पता है, mole concept.
क्योंकि यही बात तो मैं कह रहा हूं, दो पैरामीटर्स को नाप रहा है वो, एक भी पैरामीटर आपको पता है दूसरा निकाल के दे देगा, अगर दूसरा वाला आपका नोन है तो वो पहला वाला निकाल के दे देगा। अब ऐसा तो करोगे नहीं, दोनों पता है फिर भी दोनों को ले आओगे, फिर निकाल क्या रहे हो, है ना। तो ये चीज हमेशा याद रखना है, किसी भी चीज में अपन मोल हर चीज का निकालेंगे, हर चीज का। तो उसमें यही करेंगे, मास दिया है पार्टिकल निकाल देंगे, पार्टिकल दिया है मास निकाल देंगे। मतलब मोल का रिलेशन मास के साथ भी और मोल का रिलेशन पार्टिकल के साथ भी, और फिर डायरेक्ट कनेक्शन कर देंगे इन दोनों का। इसी को अपन क्या कहते हैं, mole concept, जो मैं आगे वीडियोस में आपको बताते चलूंगा। इतनी बात क्लियर हुई आज कि मोल क्या है, एक कनेक्टिविटी बना रहा है किस किस के बीच में sir, mass of the substance and number of particle present in the substance के। क्लियर है बात? मास ऑफ द सब्सटेंस में भी क्या ले लिया, प्योर कंपाउंड्स, जैसे कि एलिमेंट और कंपाउंड्स। एलिमेंट का कौन सा मास निकालते हैं, एटॉमिक मास। कंपाउंड का कौन सा मास निकालते हैं, मॉलिक्यूलर मास। और जब बात करता हूं number of particle present in a substance की, तो उसमें भी हमारे दो ही तरीके के पार्टिकल होते हैं, एक होता है एटम, एक होता है अपना मॉलिक्यूल। ठीक है, क्या होता है, एटम और मॉलिक्यूल। एक तरीके का पार्टिकल और होगा, अभी आपको आगे देखने को मिलेगा, उसको अपन कहते हैं आयंस। वो भी कभी-कभी हो सकता है। अब सर ये आयंस क्या हुआ, तो आयंस से डरो मत। जब भी किसी के ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस अवेलेबल होते हैं तो उनको अपन नाम देते हैं आयंस। फिर उसमें भी बाइफर्गेशन होता है, जैसे कि अगर किसी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो क्या नाम देते हैं उसको, जल्दी बताइए कमेंट सेक्शन में, कैटायन। जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है उसको अपन क्या नाम देते हैं, एनायन। क्या नाम देते हैं, एनायंस। तो इस तरीके की चीजें इसके अंदर अपन को देखने को मिलेगी। क्लियर है? तो ये एक थोड़ा सा फ्लो चार्ट बनाएंगे जल्दी, पहले फटाक से जल्दी हो गया, इसको भी थोड़ा सा देखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है सर, आपने ये तो बता दिया कि mole concept क्या होता है, mole concept वर्क कैसे करता है, mole concept से होगा क्या, लेकिन सर अगर कभी पेपर में डेफिनेशन आ जाएगी, what do you mean by mole, है ना, तब क्या करेंगे? तो मैंने कहा ठीक है, वो भी अपन समझ लेते हैं कि जब मोल आ जाएगी डेफिनेशन तब अपन क्या करने वाले हैं। मैंने कहा ठीक है, देख लेते हैं सर। तो मोल क्या होता है समझते हैं, आ जाइए जरा दो मिनट के लिए। A mole is the amount of a substance that contain as many as entities, जैसे कि एटम्स, मॉलिक्यूल्स और अदर पार्टिकल। अदर पार्टिकल का मतलब क्या बताया था मैंने अभी आपको, ions. As there are atoms in exactly 12 gram of carbon 12 isotope. फिर से कार्बन आ गया सर, फिर से कौन आ गया, कार्बन।
तो मैंने कहा आपको कार्बन का 12 ग्राम लेना है। क्या लेना है? कार्बन का 12 ग्राम, मतलब और कौन सा कार्बन लेना है? 12 आइसोटोप वाला। कार्बन 12 आइसोटोप जो है, कार्बन को लीजिए, कितना लेना है? 12 ग्राम लेना है। कितना लेना है सर? 12 ग्राम कार्बन लेना है। अब इस 12 ग्राम कार्बन में कई सारे एटम्स होंगे, होंगे कि नहीं होंगे? नंबर ऑफ एटम्स होंगे, नंबर ऑफ एटम्स इतने खरबों अरबों होंगे जितना आप काउंट नहीं कर सकते। क्या? जितना आप काउंट नहीं कर सकते। तो 12 ग्राम कार्बन में जितने भी एटम्स होंगे, क्या बोला मैंने? 12 ग्राम में जितने भी एटम्स होंगे, बस उतने एटम अगर दूसरे के एक साथ आप रख लोगे, दूसरे के, जैसे मान लीजिए 12 ग्राम में जो कार्बन के एटम्स हैं वो बहुत सारे, और किसके एटम्स हैं वो कार्बन के। मान लीजिए कोई फिगर आया होगा एन, और उतने ही आप अगर सोडियम के एटम रख लोगे, कितने रख लोगे? सोडियम के एटम, और फिर उसका जो वेट लेके आओगे उसी को अपन क्या कहते हैं? 1 मोल या फिर आ मोल। पढ़िए एक और बार, a mole is the amount of substance that contain. Mole एक ऐसा अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है जिसके अंदर या तो पार्टिकल्स होंगे, मतलब एटम्स होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे, आयंस होंगे, और वो किसके बराबर होंगे? जितने एटम प्रेजेंट हैं किसमें? 12 ग्राम ऑफ कार्बन में। यहां पे भी बेस किसको माना सर? कार्बन को। कार्बन मेन चीज है, और कार्बन का भी कितना लिया है? 12 ग्राम। 12 ग्राम में जितने भी आएंगे उतने ही आपके इसमें होंगे। और जब 12 ग्राम को लिया गया ना सर, तो इसके एटम पता है कितने आए थे? 6.023 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स पाए गए थे। कितने पाए गए थे सर? इतने एटम्स। तो उनने यही बोला, जब भी आपको किसी और एटम का मोल्स बनाना है तो आप इतने ही एटम ले आइए, मतलब 6.023 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स ले आइए। मान लीजिए किसके ले आइए? सोडियम के ले आइए, ऑफ सोडियम। तो ये जो एटम जब आप साथ में लेके आएंगे तो फिर बहुत सारे एटम ये जुड़ जाएंगे साथ में, है ना, सारे एटम्स को जोड़ेंगे और इसका जब आप वेट निकालेंगे तो उसी को अपन क्या नाम देंगे? एक मोल या फिर मोल। और अगर इसके दुगने ले आएंगे तो कितना हो जाएगा? 2 मोल। इसी के 3 गुना ले आएंगे तो कितने हो जाएंगे? 3 मोल। इसीलिए एक मोल का नंबर होता है 6.023 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स। इतनी बात क्लियर है? और ये जो मोल होता है, मोल की यूनिट भी सेम ही लिखी जाती है, जैसे कि आपको दिख ही रही होगी ये।
M O L. Actual में ये वन मोल हो जाता है और यूनिट क्या रहती है, एम ओ एल। तो याद रखना है एक मोल का मतलब वो सब्सटेंस जिसके अंदर कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं, जितने पार्टिकल्स किसमें प्रेजेंट है, 12 ग्राम ऑफ कार्बन में। और वो पार्टिकल कितने होते हैं, 6.023 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स। इतनी बात क्लियर हुई? तो मोल दोनों का कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, कभी एक नहीं बोलना कि अमाउंट ऑफ सब्सटेंस या फिर 6.023 इंटू टेन की पावर 23, दोनों को साथ कंबाइन, क्योंकि दोनों के बीच में क्या बनाया है भाई ने, ब्रिज। दोनों पैरामीटर्स को निकालने की क्षमता बना दी है, एक पता है दूसरा निकाल देगा, दूसरा पता है पहला निकाल देगा। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। फटाफट एक बार नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी से नोट डाउन करिए। एक बार मैं इसको हटा देता हूं, इसका स्क्रीनशॉट लेता हूं। यही डेफिनेशन आती है जो एग्जाम में लिखनी है। आप वो नहीं लिखेंगे फ्लो चार्ट, फ्लो चार्ट बना देंगे अच्छी बात है, लेकिन अगर एग्जाम्स में कभी पूछे तो आपकी कि मोल क्या होता है, तो ये डेफिनेशन लिखिए, उसकी एसआई यूनिट लिख दीजिए, क्योंकि आपको पता है ये सेवन बेसिक एसआई यूनिट्स में थी अपनी मोल, है ना। Amount of matter, amount of substance, उसकी यूनिट क्या थी अपनी, मोल थी। तो फटाफट एक बार इसको लिख लीजिए, ये लिख लिया, अब एक बार इसको लिख लीजिए। चलिए, तो स्क्रीनशॉट हो गया होगा आपका। तो समझ में आया मोल कि मोल है क्या, मोल के बारे में क्या है, मोल किस किस के बीच में बात करने वाला है। तो सिंपल सी बात आज के डेट में यही थी कि मोल किस किस को बताएगा, आगे चल के मोल की मदद से अपन क्या क्या कर पाएंगे। तो दो चीजें याद रखना, एक साइड मास रखा, एक साइड पार्टिकल्स रखें, उन्हीं पे अपन को आज डिस्कशंस करने हैं। अगली क्लास में जो नेक्स्ट लेक्चर आपके पास आएगा उसमें मैं यही बात करूंगा कि मोल्स की मदद से मोल्स का क्या रिलेशन है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के साथ, जो अपना पीछे था, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के साथ या मास ऑफ सब्सटेंस के साथ, और फिर मोल्स का क्या रिलेशन है number of particle present in a substance के साथ, और फिर इन दोनों के बीच में। तो बेसिकली अभी अपने पास कुछ दिनों तक, कुछ दिनों तक मतलब दो तीन लेक्चर्स तक ये तीन ही लोग घूमते रहेंगे आपस में, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए बोल रहा हूं कि बस तैयारी स्ट्रांग रखिए, पूरा लेक्चर अच्छे से देखिए, क्या बात करी गई है, कैसे करना है, क्या करना है, इसीलिए। और अगले लेक्चर में कैलकुलेशंस पे आने वाले हैं अपन, किस पे आने वाले हैं, कैलकुलेशंस पे। तो बने रहिए मेरे साथ और Magnet Brains के साथ, जहां पर हर लेक्चर आपको मिल रहा है एकदम फ्री। तो देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। बाकी अगर आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, वहां पे भी आपको सारे वीडियोस अवेलेबल मिलेंगे, मोबाइल ऐप के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं। और Magnet Brains टॉप कोर्सेज भी अवेलेबल करवा रहा है, जैसे कि इंग्लिश मीडियम में cbse, एनटीएसई, ओलंपियाड, सीयूटी और स्पोकन इंग्लिश। और हिंदी मीडियम के चैनल पे भी अवेलेबल है cbse, यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और एमपी बोर्ड। तो हम लोग तो फुल तैयार हैं, आप लोग भी बस बने रहिए और देखते रहिए सारे लेक्चर्स। फिर मिलते हैं इसके बाद धुआंधार सेशन में, नेक्स्ट सेशन जो होने वाला है और मजेदार होने वाला है, तो तैयार रहिए। तब तक के लिए ओके, बाय बाय।